नमस्कार Glibs डॉट इन में आपका स्वागत है। कोलंबिया दुनिया भर में ड्रग तस्करी के लिए बदनाम है। यहाँ सालों से ड्रग तस्कर फलते फूलते रहे हैं, लेकिन सोंब्रा नाम के एक कुत्ते ने कई तस्करों के अरमानों पर पानी फेर दिया। इस कुत्ते ने दो साल में करीब अड़सठ करोड़ रुपए का ड्रग पकड़वाने में मदद की। इसकी वजह से अब तस्करों ने कुत्ते के ऊपर 50 लाख रुपए का इनाम रख दिया है। तस्करों ने अपने समूह में ये संदेश भेजा है कि सोमरा को जिंदा या मुर्दा लाने वाले व्यक्ति को पचास हजार रुपए दिया जाएगा। कोलंबिया की पुलिस ने खुद इस कुत्ते के बारे में ट्वीट कर जानकारी दी है। जर्मन शेफर्ड सोमरा पिछले दो साल से कोलंबिया के पुलिस विभाग में काम कर रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक इस कुत्ते की मदद से 245 अपराधियों की गिरफ्तारी की गई है। दो बड़े एयरपोर्ट पर सोमरा ड्यूटी करता है। पहली बार सोमरा ने बड़ा खुलासा मार्च 2016 में किया था। तब इस कुत्ते ने सूंघने की खास क्षमता की वजह से केले के बक्से में गुप्त तरीके से रखे गए दो किलो कोकीन को जब्त करा दिया था। यह बक्सा बेल्जियम भेजा जा रहा था। वहीं मई 2017 में कुत्ते ने बेल्जियम भेजे जा रहे 1.1 टन कोकीन को जब्त कराया। लेकिन बीते जून में पुलिस को कुत्ते की वजह से और बड़ी सफलता हासिल हुई, क्योंकि 5.3 टन कोकीन पकड़ा लिया गया। खास बात यह है कि ये कुत्ता बुलेट प्रूफ गाड़ी में चलता है। इसके साथ दो गनमैन भी रहते हैं। एयरपोर्ट पर पीक आवर्स में करीब छह घंटे के लिए कुत्ते को ड्यूटी पर रखा जाता है। कुत्ते के साथ काम करने वाले पुलिसकर्मी बताते हैं कि यह अन्य कुत्तों से काफी तेज है। कुत्ते की उम्र करीब छह साल है और यह कोलंबिया में काफी मशहूर हो चुका है।
For more information, log on to www.glibs.in.